राधे राधे दोस्तों a very good morning to all of you कैसे हैं आप सब लोग? तो आप सोच रहे थे कि रात दिखा के मैं गुड मॉर्निंग क्यों बोल रही हूँ? तो दोस्तों, ये रात नहीं है, ये लगभग सिक्स फिफ्टीन हो रहा है यहाँ पे और साढ़े छः, पौने सात बजे तक अंधेरा ही रहता है। बाहर आप देख सकते हो काफ़ी अंधेरा है और हमारे दो प्यारे प्यारे बाबू सो रहे हैं। ये देखिए LADDU GOPAL जी और वाशु दोनों सो रहे हैं। अभी मैं इनको नहीं उठाऊँगी, पहले मैं क्या करती हूँ, दूध वूध गर्म कर लेती हूँ और रेडी कर लेती हूँ सब कुछ रेडी करके, ताकि मैं इनको उठा के तुरंत इनको दूध लगा दे सकूँ, दूध का भोग लगा देती हूँ। तो यहाँ पे मैं सुबह सुबह तो अभी हमारे बच्चे भी सो रहे हैं, LADDU GOPAL जी भी सो रहे हैं, तो मैं दूध गर्म कर लूँ। और फिर इनको जो है अभी मैं ऐसे इनके कप भी थोड़ा चेंज किया है, ये रखा है जो जिसमें कान्हा किशोरी जी को और गोपाल को दोनों को भोग लगाती हूँ। तो अब दूध मैंने रेडी कर लिया, अभी गोपाल और लड्डू को दोनों को जो मैं उठा देती हूँ। वाशु उठो, वाशु वाशु गोपाल दोनों उठ जाओ। तो इस तरह से दोनों, आपने तो देखा ही होगा, मेरे तो काफ़ी सारे वीडियो में मैंने आपको दिखाया ही होगा। ये देखिए दर्शन कीजिए आप भी सुबह सुबह। मुझे तो इनकी जब दर्शन होती है सुबह सुबह मेरा पूरा दिन वैसे ही अच्छा हो जाता है जब इनकी दर्शन हो जाती है। ये रात का कुछ श्रृंगार जो इनको माला वगैरह पहन के रखते हैं और ये सब कुछ मैं यहीं पे खोल के रख देती हूँ। नहाने के बाद कभी चेंज कर देती हूँ, कभी यही सेम पहना देते हैं। जैसे जैसे समय मिलता है दोस्तों वैसे ही कर लेते हैं। अब हम वाशु को भी उठा लेते हैं। तो वाशु उठ जाओ, सुबह हो गया है। तो ठंडे के टाइम है इसलिए थोड़ा सा लेट उठाते हैं, साढ़े छः बजे तक उठाते हैं इनको या सात बजे तक उठाते हैं। और गर्मी के टाइम पे तो जल्दी उठ जाते हैं। जैसे मैं उठती हूँ वैसे ही मैं इनको थोड़ा सा तैयार होके फिर मैं इनको उठा देती हूँ, इनको दूध के भोग लगा देती हूँ। तो इस तरह से वाशु को और गोपाल को दोनों को मैंने उठा दिया। और क्योंकि ये कंबल लेके सोते हैं तो इनको हल्का पोशाक में ही मैं सुलाती हूँ, क्योंकि मुंबई में अभी इतना ठंडा तो है नहीं जो एकदम टोपी स्वेटर पहन के सोना पड़े, तो बहुत ज़्यादा गर्म हो जाता है। हॉल के खिड़की थोड़ी खुली रहती है, हवा थोड़ा थोड़ा आता रहता है, कंबल लेके बहुत अच्छे से सो जाते हैं दोनों के दोनों। तो अब अब इनको जो है थोड़ा सा मैं उठा के इनको थोड़ा तुलसी, जो तुलसी के पानी रहता है वो थोड़ा सा तुलसी के पानी इनको पिलाती हूँ। इनको बोलती हूँ ठाकुर जी थोड़ा सा तुलसी के पानी वाला पानी पी लीजिए। और फिर इनकी बिस्तर वगैरह मैं ठीक से रख देती हूँ। ये मेरी कान्हा किशोरी जी है, इनको भी हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट करती हूँ कि आप भी उठ जाए और हमें भी आशीर्वाद दे, प्रणाम ग्रहण करें। तो इस तरह से हम इनको सभी को नींद से उठाने के लिए भाव करते हैं। भगवान क्या सोते हैं क्या जागते हैं, हम कौन उठाने वाले और सुलाने वाले होते हैं, ये तो हमारे भाव होते हैं जो हम इस तरह से इनको रखते हैं, इनसे इस तरह से बातें करते हैं।
तो अब जो है थोड़ा सा सॉल उड़ा देते हैं गो, गोपाल को और वाशु को दोनों को ही। ये सॉल मैं इनको उड़ा तो रही हूँ, ये है मेरा कान्हा किशोरी जी का सॉल और जो कि इनको बहुत बड़ा आ रहा है, कितना क्यूट लग रहा है, इतनी बड़ा सा सॉल है ये तो। मैं देखती हूँ, मैं बाद में इनके लिए छोटा सा इनका पंचू है ऑलरेडी मैंने आपको दिखाया है। तो अभी सुबह सुबह मुझे पंचू अंदर वाले कमरे में है, मुझे निकाल के लाना है तो मैंने इनको सॉल ही लगा दिया है। <laughs> बाप रे, सॉल पहन के कैसे बैठे हैं देखिए। तो अब जो है इनके लिए हम दूध तैयार कर लेते हैं और लेके इनको दूध की भोग लगा देते हैं। तो कान्हा किशोरी जी और गोपाल का जो सेवा होता है लगभग सेम होते हैं, लेकिन कान्हा किशोरी जी बड़े मूर्तियाँ है और ये किशोरी जी है कान्हा है तो इनको हम अलग से सुलाते नहीं हैं, अलग से इनको बस इनको खाली रिक्वेस्ट कर देते हैं कि भगवान जी आप भी थोड़ा रेस्ट कर लीजिए, आप भी थोड़ा विश्राम कर लीजिए और इस तरह से मेरा मॉर्निंग शुरू होता है। तो अब जो है थोड़े देर बाद मेरे दोनों गोपाल नहा लेंगे और इनके लिए हम करते हैं थोड़ा सा गुनगुना पानी। गुनगुना पानी में ही ये नहाते हैं। बारिश में भी एक्चुअली मैं गुनगुना पानी में ही नहलाती हूँ, क्योंकि ये मुंबई में जो बारिश में कितने दिन तक धूप ही नहीं आता है, एकदम ठंडा हो जाता है। और आज का तो मौसम ऐसा हो रहा था कि एक्चुअली शायद दोस्तों आप लोगों को शायद वीडियो एक दो दिन बाद मिल रही है, लेकिन जब मैं जिस दिन मैं इसको शूट कर रही हूँ उस दिन तो पूरे दिन धूप तो आया ही नहीं, ऊपर से बारिश शुरू हो गया है और ये काफ़ी ठंडा हो जा रहा था। तो ये धूप में बैठ के थोड़ा गर्म पानी में नहाते हैं तो हवा मतलब इतना नहीं लगता है क्योंकि घर के अंदर ही है। तो देखिए बहुत ही इंजॉय करते हैं। एक्चुअली वाशु भी काफ़ी इंजॉय कर रहे हैं, इनके चेहरे कैसे खिला खिला सा लग रहा है देखने में, और गोपाल तो हमेशा ही इंजॉय करते हैं। तो इनको ज़्यादा देर तक अभी पानी में नहीं रखेंगे। जब गर्मी के टाइम होता है तो मैं इनको ज़्यादा देर तक पानी में रखती हूँ, ये भी थोड़ा सा एंजॉय कर लेते हैं। लेकिन ठंडे के टाइम में मैं इनको कोशिश करती हूँ जल्दी जल्दी नहा के तैयार कर देने के लिए। तो ये एक बाशु और गोपाल दोनों का नहाना हो गया है। और ये जो पानी है ये दोस्तों आपको पता ही है कि ये सारे पानी हम पेड़ों में, पौधों में, जो हमारे घर पे पौधे हैं उनमें डाल देती हूँ, क्योंकि इनकी जो स्नान के जल होता है ये इधर उधर बहाना नहीं चाहिए, तो पेड़ों में डालना ही सबसे अच्छा रहता है। अब इनको इनके इनर्स वगैरह पहना देते हैं, वाशु को भी गोपाल को भी। इनर्स तो ज़रूर पहना है, अगर आप अभी तक नहीं पहना है तो कोशिश करें कि इनको इनर्स ज़रूर पहना के रखें। और अभी इनको ड्रेस पहना देते हैं। ये वाली ड्रेस जो है ये सैटरडे के लिए भी अच्छा रहता है और स्वेटर वगैरह पहनाने में भी इजी रहता है, क्योंकि ये ड्रेस में ऐसे हाथ अलग से नहीं है तो स्वेटर डालने में परेशानी नहीं होती है, आराम से इनको स्वेटर वगैरह पहना सकते हैं। तो अभी हम गोपाल को भी तैयार कर लेते हैं।
तो इस तरह से दोनों को सेम सेम डिज़ाइन का पहना दिया है। इनके स्वेटर बिल्कुल सेम डिज़ाइन तो नहीं है, लेकिन थोड़ा सा आसपास के कलर है, पिंक, एक का पिंक और ब्लू का कॉम्बिनेशन है, एक का पिंक और ग्रीन का कॉम्बिनेशन है। तो ये देखिए टोपी भी है इनके साथ। ये सब ड्रेस मैंने आपको दिखा के रखा। ये मेरे वाशु का ड्रेस है। इस बार का जो विंटर का ड्रेस कलेक्शन दिखाया उसमें वाशु का ये ड्रेस मैंने दिखाना भूल गई थी। ये पिछले साल का ही ड्रेस है। <laughs> ढक गए। और ये इनको पहना देते हैं कपड़े। तो ये आज इन्होंने स्वेटर पहनाया। एक्चुअली मैं इनको डेली स्वेटर नहीं पहनाती हूँ। जिस दिन धूप रहता है उस दिन स्वेटर की ज़रूरत नहीं पड़ती है। बट जिस दिन बारिश बारिश हो जाएगी थोड़ा बहुत या धूप नहीं आती है तो उस दिन ठंडा होता है काफ़ी। तो उस दिन फिर मैं इनको स्वेटर पहना देती हूँ। क्योंकि छोटे हैं, हमारे भी बच्चों को ठंडा लग जाता है। और क्योंकि मौसम कभी ठंडा हो रहा है, कभी गर्म हो रहा है तो इसी चक्कर में बच्चों को भी ठंडा लग जाता है। तो ये देखिए, वाशु भी स्वेटर पहन के तैयार हो चुका है। ये इनकी कमर में एक रस्सी डागा है जिसमें टाइट करके पहना सकते हैं। और इनकी हल्का सा ज्वेलरी मैं रेडी करके रखा हूँ। ज्वेलरी जो है बहुत ज़्यादा कुछ नहीं डालती हूँ। मुझे हल्का ज्वेलरी पहनाना और हल्के से जो जल्दी हो जाता है इनके, ऐसे ही मैं इनका श्रृंगार कर देती हूँ। तो एक्चुअली क्या है ना, कैसे भी श्रृंगार करो, मेरे गोपाल और वासु इतने सुंदर दिखते हैं ना, बहुत ही प्यारा दिखते हैं। और ये देखिए ग्रीन के साथ ग्रीन मैचिंग भी अच्छा हो जा रहा है। तो आज यही इनको पहना देते हैं, ये ग्रीन के साथ मैचिंग पहन लेंगे और इनको माला वगैरह डाल देते हैं सब कुछ, पहना देते हैं थोड़ा थोड़ा मैचिंग तो काफ़ी अच्छा हुआ क्योंकि ये ग्रीन कलर और ये जो वस्त्र का ग्रीन कलर है, लगभग सेम सेम है। तो ये मेरे वाशु तैयार हो गया है। दोस्तों ऐसे श्रृंगार करोगे ना हल्का सा तो फिर आप डेली इनकी श्रृंगार कर सकते हो, आप वर्किंग हो, जैसे मैं भी वर्किंग हूँ, मेरे छोटे दो बच्चे हैं तो मुझे बहुत सारा और भी चीज़ें रहती है, लेकिन मैं चाहती हूँ कि गोपाल को, वाशु को मैं ऐसे श्रृंगार करके रखूँ कि जो जल्दी भी हो जाए और देखने में भी सुंदर लगे, कि मुझे ये अफसोस ना लगे कि मैं इनकी श्रृंगार नहीं कर पा रही हूँ। देखिए, आपको लगता है कहीं से कुछ कमी दिख रही है? मुझे तो नहीं दिख रही है, मुझे तो बड़ा अच्छा लग रहा है इनके श्रृंगार। तो ऐसे करके हमारा गोपाल और वासु स्वेटर टोपी पहन के एकदम राजा बाबू बन के तैयार हो चुके हैं। तो इनकी तैयारी के बाद इनको हम इनके आसन में बैठा देते हैं। तो यहाँ पे अब जो है इनकी भोग में हम क्या लगाते हैं? भोग में हम ड्राई फ्रूट्स लगा देते हैं कभी, क्योंकि ये ठंडी की टाइम है तो खजूर वगैरह, चना मैं भोग में या तो शाम को लगाती हूँ या तो सवेरे लगाती हूँ। तो चना मैं एक टाइम के लिए ज़रूर दे देती हूँ। तो चना भी गर्म भी करता है अच्छा भी रहता है। और इसके बाद इनको थोड़ा सा आरती कर लेते हैं, दिया जला देते हैं। और हमारे गोपाल, वाशु, अपना कान्हा किशोरी सभी का आरती हो जाएगी और दिया मैं यहीं पे रख दूँगी फिर। मंदिर में भी पूजा हो गया है, आरती हो गई है, भोग लगा दिया है। तो मंदिर का पूजा मैं पहले कर लेती हूँ, उसके बाद मैं वाशु और गोपाल को नहलाती हूँ। इनको दूध की भोग लगाने के बाद मैं मंदिर का पूजा कर लेती हूँ।
तो अभी दोपहर का इनका जो खाना रहेगा वो मैं, उसमें मैं पराठा बना रही हूँ। ये नॉर्मल नॉर्मल पराठा है जो ऐसे आटे का नॉर्मल घी से बना हुआ है। घी भी मैं घर पे बनाती हूँ और इनकी जो पराठा वगैरह बनता है ये घी से ही बनता है। टेस्ट भी होता है और और क्या ये अपना सेहत के लिए भी अच्छा रहता है। जैसे हेल्थ वाइज भी देखा जाए तो तेल के पराठा, तेल का सामान खाने से अच्छा है कि हम अगर घी यूज़ कर सकते हैं तो बेटर रहता है। आज घी के पराठा के साथ इनको देंगे हनी। हनी जब मैं लेती हूँ तो नॉर्मली मैं ये एक मार्क देख के लेती हूँ। तो दोस्तों ये कोई प्रमोशनल वीडियो नहीं है और ना ही ये हनी मुझे कहीं फ्री से मिला है, ठीक है? तो ये बस मैं आपको इसलिए दिखा रही हूँ कि अगर आप अच्छा हनी लेना चाहते हैं तो आप कोई भी हनी जब ले रहे हैं, कोई पर्टिकुलर कंपनी तो मैं रिकमेंड नहीं बोलूँगी कुछ ये इसका लीजिए कि उसका लीजिए, या अच्छा बुरा भी नहीं बताऊँगी। बस मैं इनका एक मार्क देख के लेती हूँ, यही आपको बताना चाहती हूँ। ये हो गया इनका दोपहर का नाश्ता, खाना तैयार। तो इनकी जो सवेरे का भोग लगाया था, ये भोग मैं अभी निकाल दूँगी। जो जब कोई खीर इस तरह का भोग लगता है तो मैं तुरंत दस पंद्रह मिनट, बीस मिनट में निकाल देती हूँ, लेकिन सूखा भोग रहता है तो थोड़ी देर रख देती हूँ। तो अब इनको हनी और पराठा का भोग लगाऊँगी, बोलेंगे ठाकुर जी भोग ग्रहण कर ले और मेरे प्यारे से गोपाल, मेरे प्यारा वाशु, सभी लोग भोग ग्रहण कर ले और फिर दोपहर में थोड़ा सा विश्राम कर लीजिए यहीं पे। तो अभी हो जाएगा शाम। शाम के टाइम पे हम लोग क्या करेंगे, आज थोड़ा सा इनके लिए चाय बनाएँगे, जो अदरक और कुछ मसाला वाला चाय बनाएँगे। तो इसके लिए ये जो है देखो, इसमें सारे मसाला हमने डाला हुआ है, अदरक डाला है, काली मिर्च डाला है और लौंग डाले हैं, इलायची डाला है। तो इस तरह का जो चाय होता है ना, इसको हम थोड़ा सा पीस के, कद्दूकस करके या पीस के फिर चाय में डाल देंगे। तो ये चाय सर्दी के लिए काफ़ी अच्छा होता है और अगर हमको बड़ों को भी सर्दी लग जाते हैं तो ऐसे चाय हमारे लिए काफ़ी पीने में भी अच्छा लगता है और वैसे भी अच्छा लगता है, अंदर से गर्म करता है। तो ये इनके लिए शाम को बनेगी चाय और थोड़ा सा इनके लिए बनेगी साबूदाना की पापड़। तो क्योंकि ठंडे के टाइम पे ये सब खाना थोड़ा सा पापड़ हो गया, थोड़ा सा पकोड़ा हो गया, या तो फिर आप बना सकते हैं सूजी बना सकते हैं जिसको हलवा बोलते हैं, कहीं सूजी बोलते हैं, कहीं रवा बोलते हैं, तो आपके यहाँ जो भी बोलते हैं वो भी गर्मा गर्म बना सकते हैं, खीर बना सकते हैं। तो ठंडे में ये सब चीज़ें खाना बहुत अच्छा लगता है, मतलब टेस्टी भी लगता है। तो ये थोड़ा सा मैं इनको चाय और साबूदाना का जो पापड़ है ये बना के भोग लगाऊंगी। तो अब डाल देते हैं चाय में थोड़ा सा चीनी। चीनी कोई कोई बाद में अलग से भी डालते हैं, मैं नॉर्मली इसी में डाल देती हूँ, उबल जाता है एक साथ, क्योंकि घर में किसी को चीनी खाना तो मना नहीं है, कभी अगर मना रहता है तो अलग से फिर डाल सकते हैं। ये हमारा पापड़ भी तैयार हो चुका है, दो ग्लास चाय भी तैयार हो चुकी है। तो अब है इनकी जो है भोग लगा देते हैं।
तो दोस्तों, इस तरह से शाम को आप भी भोग लगा सकते हैं ठाकुर जी को, थोड़ा सा गर्मा गर्म भोग लगा सकते हैं जिससे इनको भी अच्छा लगेगा, आपको भी अच्छा लगेगा। इस तरह का जो भोग होता है, ये बारिश में भी बहुत अच्छा लगता है। तो वो ठाकुर जी को कान्हा किशोरी जी को, बास, वाशु और गोपाल सभी लोग ये वो ग्रहण करेंगे। तो यहाँ पे हम लोग थोड़ी देर रख के चले जाते हैं। इसके बाद हो जाता है शाम। शाम को हमको फिर करना है इनकी आरती। तो आरती के लिए हम घंटी, दिया, धूप, बत्ती और शंख से आरती करते हैं। दिया यहाँ पे हमने लगा दिया है। तो ये मेरी जो है लगभग डेली का रूटीन है। दिया में मैंने एक कपूर डाल के रखा है, शायद आपने देखा भी होगा अभी अभी। और यहाँ पे हमने जो धूप बत्ती आता है वो लगा दिया है, जो कप वाली धूप बत्ती आती है वो लगा दिया है। कपूर कभी कभी अलग से जलाना नहीं हो पाता है तो डायरेक्ट मैं दिया में ही रख देती हूँ तो दिया में ही कपूर भी इसके साथ साथ खुशबू भी आ जाती है। तो इस तरह से इनकी शाम की आरती हो जाती है। तो दोस्तों देखिए देखने में शायद ये लग रहा है आपको बहुत जल्दी जल्दी हो रहा है, लेकिन ये पूरा दिन का रूटीन है, क्योंकि इस बीच में और भी बहुत सारी चीज़ें हो जाती है जो कि कैमरा में सब कुछ लेना पॉसिबल नहीं होता है। तो अब धीरे धीरे हो गई है रात। रात को हम इनको गर्म दूध की भोग लगाएँगे, थोड़ा सा फल की भोग लगाएँगे, क्योंकि शाम को जो है इन्होंने चाय, मैंने चाय का भोग लगाया था, आज दूध नहीं दिया था शाम को तो रात को लगा देंगे, और थोड़ा सा ड्राई फ्रूट्स। तो ठंडे में ये सब चीज़ें अच्छे लगते हैं, फल वगैरह भी लगा दिया है, क्योंकि सवेरे और शाम को एक टाइम तो फल मैं ज़रूर देती हूँ इनको भोग में। तो ये रात का इनकी भोग हो गया है। थोड़े देर के लिए आप लोग पूछते हैं कितना देर रखना है, तो भोग लगा के आपको रखना है थोड़े देर तक, पंद्रह मिनट, कोई दस मिनट रखता है, कोई बीस मिनट रखता है, आधा घंटा रखता है, जैसे आपको लगता है कि आपको ठाकुर जी को खाना खाने के लिए, भोग लगाने के लिए जितना भी टाइम आपको लगता है कि इतना देर रखना चाहिए, उतना देर रख लीजिए। तो इस तरह से हमें जो है शाम तक का हमारा रूटीन कंप्लीट हो जाता है अभी ठंडे के टाइम पे। और इसके बाद जब रात हो जाती है, रात के लिए हम तैयारी शुरू करते हैं। सबसे पहले जो है वाशु को और गोपाल को हम थोड़ा सा इनको चरण सेवा करते हैं। चरण सेवा यानी कि थोड़ा सा सरसों का तेल हम गरम कर लेते हैं और छोटा सा ही लेना है, बहुत ज़्यादा तेल नहीं लेना है। कटोरे में मैंने थोड़ा सा सरसों का तेल ले लिया है और ये मेरी बेटी कर लेती है कभी कभी मुझे अगर मैं कुछ और काम कर रही हूँ तो मेरी बेटी भी लगभग इनको ये चरण सेवा करके सुला देती है। तो सिर्फ दस साल की है, लेकिन वो उसको बहुत अच्छा लगता है और वो बहुत ही प्यार से करती है। और मुझे भी, मैं भी थोड़ा थोड़ा उनको बताती रहती हूँ कैसे करना है। तो ये गोपाल जी और वाशु का बहुत अच्छे से चरण सेवा करके अपने दिल से करती है। छोटी बच्ची है पर दिल से करती है, इसीलिए थोड़ा बहुत गलती भी उससे हो जाता है ना, तो मुझे नहीं लगता है कि ठाकुर जी को गुस्सा आएगा, वो भी माफ़ कर देते होंगे। तो इस तरह से थोड़ा हल्का सा दबा दबा के इनका पैरों में, क्योंकि ठंडे में थोड़ा सा तेल लगाते हैं तो स्किन वगैरह भी अच्छा लगता है, सोने में भी नींद अच्छी आती है। अब थोड़ा सा तेल इनके दोनों चरण में अच्छे से प्यार से दबा के कर सकते हैं। तो इनको जो है ये गद्दे के ऊपर हमने सुलाया है और और थोड़ा सा जो गोल तकिया मैंने बनाया था, ये सब तकिया वगैरह, गद्दा, ये सब घर पे बनाया है मैंने इनके लिए। तो इसमें सुला के धीरे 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 इनकी मालिश होती है। तो थोड़ा सा तेल इनके सीने पे भी लगाना है, सीने पे भी ठंडा लग जाता है बच्चे लोगों को। और फिर थोड़ा सा इनको दोनों एक्चुअली दोनों का ही थोड़ा टाइम लग जाता है। हर चीज़ एक्चुअली पूरा अगर कैमरा में दिखाते हैं तो लोगों को लगता है बहुत लंबा चल रहा है, लेकिन थोड़ा सा समय देना पड़ता है, थोड़ा सा समय देंगे आपको भी ये जो समय होता है बहुत अच्छा लगता है, सुकून होता है। ऐसा मतलब ठाकुर जी के सेवा आप करोगे तो उससे बड़ा आशीर्वाद तो कुछ होता ही नहीं है। और थोड़ा सा तेल इनके सर पे भी लगाना है, थोड़ा हल्का हाथ से सर भी थोड़ा सा दबा देना है। तो इस तरह से हमारे ठाकुर जी का रात का थोड़ा सा पैर दबा देते हैं। कभी कभी अभी जैसे ठंडा हो रहा है तो इत्र वगैरह जो है कपड़े में हम लोग सवेरे लगा देते हैं, लेकिन रात को इत्र से पैर में मालिश नहीं करते हैं। तो गर्मी के दिन ये इत्र से पैर में मालिश कर सकते हैं, लेकिन ठंडे में कमी करते हैं। तो इस तरह से हमारा पूरा दिन का जो है रूटीन होता है। और भोग में कुछ चेंजेस तो होता ही है, जिस दिन जो भी अवेलेबल होगा उसके हिसाब से भोग लगेगी। और बाकी जहाँ जैसे जैसे चीज़ें देखिए, डेली लाइफ जैसे जैसे होगा उस हिसाब से चेंजेस हर किसी का होता ही है। तो उस हिसाब से आप भी अपना रूटीन एक बना के उस हिसाब से कर सकते हैं। जब रूटीन बन जाती है ना दोस्तों, तो सेवा करना बहुत आसान हो जाता है। आपको पता है कितने बजे कब क्या करना है। जैसे छोटे बच्चे हमारे घर में रहते हैं तो हम उनके कैसे सेवा कर, करते हैं, हमें पता है उनको कितने बजे खाना देना है, कितने बजे सुलाना है, क्या करना है। किसी दिन जल्दी भी सो जाता है बच्चा, किसी दिन थोड़ा लेट भी हो जाता है। तो त्यौहार आता है, हम बच्चे को सजाते भी है। तो उसी तरह से इनका भी डेली रूटीन होता है। तो इनको अभी हम कपड़े पहना दिया है, तो यही कपड़े ये सवेरे भी पहने थे, यही कपड़े पहन के सो जाएंगे क्योंकि हल्का कपड़ा है तो कोई प्रॉब्लम नहीं है सोने में। चद्दर ओढ़ा के गुड नाइट बोल के अभी हम इनको सुला देंगे। तो कान्हा जी, हमारे कान्हा जी और किशोरी जी, इनको भी हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप भी विश्राम कर लीजिए, रात हो गया है। और सबके तरफ से, वाशु और गोपाल के तरफ से भी आप सभी को गुड नाइट। बहुत अच्छे से रहे। आशा करती हूँ आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा है। कान्हा किशोरी जी को भी हम गुड नाइट कर देते हैं और इसी तरह से पूरा दिन हमारा जाते हैं। बहुत ही जब गोपाल का सेवा में दिन जाता है बहुत अच्छा लगता है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए राधे राधे दोस्तों।